नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। आज इस बुलेटिन में बात होगी कर्नाटक में कांग्रेस के बड़े ऐलान की, मोदी सरकार पर राहुल के वार की, बात करेंगे अडानी पोर्ट पर चीन के कब्जे की, अरुणाचल प्रदेश को लेकर मोदी सरकार पर भड़के कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे की, जानेंगे क्यों बिहार की सियासत में मचा है घमासान, कैसे दिवालिया होने की कगार पर खड़ा है अमेरिका, और बुलेटिन के आखिर में बात होगी वर्ल्ड बैंक के चौंकाने वाले खुलासे की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सीएम अशोक गहलोत का बड़ा ऐलान, राइट टू हेल्थ पर सरकार और डॉक्टर्स के बीच बनी सहमति, राजस्थान इसे लागू करने वाला बना पहला राज्य। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पश्चिम बंगाल के हावड़ा में हुए टकराव और कानून व्यवस्था पर राज्य सरकार से मांगी रिपोर्ट, bjp नेताओं ने अमित शाह को खत लिखकर की थी हस्तक्षेप की मांग। केंद्र सरकार के खिलाफ कल फिर हुंकार भरेंगे किसान, किसानों के साथ मजदूर भी रामलीला मैदान में जुटेंगे। न्यूनतम मजदूरी भत्ता, मनरेगा भत्ता, पेंशन बढ़ाने जैसी तमाम मांगों को लेकर प्रदर्शन। गुलाम नबी आजाद ने एक बार फिर की पीएम की तारीफ, बोले प्रधानमंत्री ने बदले की भावना से नहीं किया काम, राजनेता के जैसे बर्ताव करते रहे। ये तो थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। कर्नाटक में 10 मई को होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर दिल्ली में आज कांग्रेस की इलेक्शन कमेटी की बैठक हुई। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे समेत बैठक में राहुल गांधी और तमाम सीनियर नेता मौजूद थे। कर्नाटक को लेकर कांग्रेस ने चार गारंटियों की घोषणा की है, तो क्या है कांग्रेस का यह ऐलान, देखते हैं ये रिपोर्ट। कांग्रेस ने आज दिल्ली में बैठकर कर्नाटक में bjp को हराने की रणनीति तैयार की है। दिल्ली में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। इस बैठक में कांग्रेस की दूसरी लिस्ट के 100 उम्मीदवारों के नाम पर मोहर लगी, तो वहीं दूसरी तरफ बैठक के बाद कांग्रेस ने चार बड़ी घोषणाएं की हैं, जिनसे साफ तौर पर कर्नाटक में महिलाओं को साधने की कोशिश की गई है। महिलाओं को साइलेंट वोटर माना जाता है और साथ ही ये भी कहा जाता है कि किसी भी चुनाव में साइलेंट वोटर्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने ऐलान किया कि गृहलक्ष्मी योजना में परिवार की मुखिया महिला को हर महीने दो हजार रुपए दिए जाएंगे। गृह ज्योति योजना में 200 यूनिट बिजली हर महीने मुफ्त दी जाएगी। अन्न भाग्य योजना में बीपीएल परिवारों को 10 किलो चावल हर महीने मुफ्त दिए जाएंगे। युवा निधि योजना में कर्नाटक के हर ग्रेजुएट को ग्रेजुएशन के बाद दो साल तक तीन हजार रुपए प्रति महीना दिए जाएंगे। इससे पहले priyanka gandhi ने भी कर्नाटक में इन गारंटियों को दोहराया था और कहा था कि कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बनने पर महिलाओं को मजबूती दी जाएगी और हर मोर्चे पर सशक्त किया जाएगा। ऐसे में एक बार फिर से इन्हीं गारंटियों पर मोहर लगा दी गई है। देखना होगा कि कर्नाटक चुनाव में साइलेंट वोटर किस तरफ जाती है। कर्नाटक में लगातार कांग्रेस सत्ता पर काबिज bjp से दो कदम आगे नजर आ रही है, तो वहीं अडानी मुद्दे पर मोदी सरकार बैकफुट पर नजर आ रही है। राहुल गांधी मोदी सरकार पर लंबे वक्त से हमलावर हैं। आज एक बार फिर राहुल ने अडानी मुद्दे पर पीएम मोदी पर वार किया है।
राहुल ने फिर सवाल किया कि अडानी की शेल कंपनियों में बीस हजार करोड़ रुपए किसका है। राहुल के इन तेवरों से bjp की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। अडानी मामले पर मोदी सरकार बुरी तरह फंस गई है। राहुल लंबे वक्त से अडानी मुद्दे पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन पीएम मोदी ने खामोशी अख्तियार कर रखी है। राहुल गांधी ने आज एक बार फिर से अडानी मामले को लेकर bjp को घेरा है। राहुल ने पूछा है कि अडानी की शेल कंपनियों में बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं। उन्होंने कहा कि bjp को इसका जवाब देना चाहिए। राहुल गांधी से जब पूछा गया कि bjp कह रही है कि आप न्यायपालिका पर दबाव बना रहे हैं, तो इस पर पलटवार करते हुए राहुल ने कहा, हर बार आप वही बातें क्यों कर रहे हैं जो bjp कह रही है। अडानी की शेल कंपनी में बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं, उनको इसका जवाब देना चाहिए कि ये किसके पैसे हैं। मोदी सरनेम को लेकर मानहानि के मामले में राहुल गांधी को सूरत की सेशन कोर्ट से जमानत मिल चुकी है। राहुल की याचिका पर तेरह अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। सूरत कोर्ट से जमानत मिलने के बाद भी राहुल ने ट्वीट किया था। उन्होंने लिखा था, ये मित्र काल के विरुद्ध लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई है। इस संघर्ष में सत्य मेरा अस्त्र है और सत्य ही मेरा आसरा। राहुल के इन्हीं तेवरों से bjp में हड़कंप मचा हुआ है। दो अप्रैल को भी राहुल ने सोशल मीडिया के जरिए ये सवाल किया था कि बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं। राहुल ने एक वीडियो जारी किया था जिसमें वो ये सवाल पूछ रहे थे कि अडानी की शेल कंपनी में किसका पैसा है। राहुल गांधी अडानी के मामले में लगातार सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अडानी के मुद्दे को उठाया था। राहुल गांधी ने कहा था, मैं सवाल पूछना बंद नहीं करूंगा। अडानी का नरेंद्र मोदी से क्या रिश्ता है? इन लोगों से मुझे डर नहीं लगता। अगर इनको लगता है कि मेरी सदस्यता रद्द करके, डरा कर, धमका कर, जेल भेजकर मुझे बंद कर सकते हैं, मैं हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए लड़ रहा हूं और लड़ता रहूंगा। ये बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं? राहुल के सवालों पर पीएम मोदी की खामोशी उन्हें शक के कटघरे में खड़ा करती है। शक तो bjp नेता ने भी अपनी सरकार पर जताया है। कारोबारी गौतम अडानी पर निशाना साधते हुए bjp नेता ने कहा कि गुजरात के निजी बंदरगाह पर भारी तादाद में चीनियों ने घुसपैठ कर ली है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। गौतम अडानी पर चीनी कंपनियों से सांठगांठ के आरोप लग रहे हैं। विपक्ष का दावा है कि अडानी की कंपनी में चीनी उद्योगपतियों के पैसे लगे हैं और अब जो खबर आ रही है वो और भी हैरान करने वाली है। गुजरात में जिस मुंद्रा पोर्ट को सरकार ने अडानी ग्रुप को सौंपा है, उस पर अचानक ही चीनियों की हलचल बढ़ गई है। इसे लेकर bjp के पूर्व सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने मोदी सरकार को निशाने पर लिया है। स्वामी ने कहा कि गुजरात के मुंद्रा पोर्ट पर चीनी भारी तादाद में मौजूद है। उनकी ये संख्या भारत के किसी भी दूसरी जगह पर मौजूद चीनियों की तादाद से ज्यादा है। मुंद्रा पोर्ट के टर्मिनल की डील भारत की सुरक्षा एजेंसियों के निशाने पर है। स्वामी का कहना है कि ये पोर्ट हिंद महासागर में घुसपैठ का सबसे आसान रास्ता है। दरअसल स्वामी को एक यूजर के द हिंदू में छपी एक खबर को ट्वीट किया था, जिसमें दावा किया गया है कि मुंद्रा पोर्ट के एक टर्मिनल की ओनरशिप एक चीनी कंपनी को सौंपी जा रही है। इसको लेकर भारत की सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट मोड में दिखाई दे रही हैं।
अडानी ग्रुप के फ्रेंच पार्टनर सीएमए टर्मिनल और चीनी सरकार की कंपनी चाइनीज मर्चेंट ग्रुप के बीच टर्मिनल की ऑनरशिप हस्तांतरित करने को लेकर करार हुआ था। ये करार राष्ट्र की सुरक्षा के लिए चुनौती बन गया है। सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि मैंने कुछ दिन पहले ही मोदी सरकार को चेताते हुए कहा था कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग लड़ाई की तैयारी में जुटे हैं, लेकिन पीएम की चीन नीति समझ से परे है। चीन की सेना 2020 में लद्दाख और बीते साल अरुणाचल प्रदेश में भारतीय सेना से दो दो हाथ कर चुकी है, लेकिन पीएम को कुछ नहीं दिखता। अडानी ग्रुप को लेकर मोदी सरकार बुरी तरह फंसती नजर आ रही है। चीन के मुद्दे पर भी मोदी सरकार मुश्किल में है। चीन अपनी चालबाजियों से कभी बाज नहीं आता। अब उसने अरुणाचल प्रदेश के 11 स्थानों के नाम बदलने की कोशिश की है। उसने ये नाम चीनी, तिब्बती और पिनयिन भाषाओं में जारी किए हैं। ड्रैगन के इस कदम पर मोदी सरकार ने जवाब तो दिया है, लेकिन कांग्रेस ने सरकार की घेराबंदी कर दी है।
क्या चीन से डर गई है मोदी सरकार? क्या अरुणाचल प्रदेश है चीन का हिस्सा? आखिर क्यों बाज नहीं आ रहा चीन? ये सवाल चीन के कदम के बाद उठाए जा रहे हैं। दरअसल चीन के नागरिक मामलों के मंत्रालय ने अरुणाचल प्रदेश के 11 स्थानों के मानकीकृत नाम जारी किए हैं। इनमें दो भूमि क्षेत्र, दो रिहायशी इलाके, पाँच पर्वत चोटियाँ और दो नदियाँ शामिल हैं। यहाँ तक कि सूची में अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर के करीब एक शहर भी शामिल है। चीन का ये कदम तब आया है जब भारत ने हाल ही में सीमावर्ती राज्य अरुणाचल प्रदेश में जी ट्वेंटी कार्यक्रम की श्रृंखला के तहत एक अहम बैठक आयोजित की थी। इस बैठक में चीन शामिल नहीं हुआ था। वैसे ये पहली बार नहीं है जब चीन ने भारतीय क्षेत्रों के नाम बदलकर अपना बताने की कोशिश की है। चीन के नागरिक मामलों के मंत्रालय ने ये तीसरी सूची जारी की है। इससे पहले अरुणाचल प्रदेश में छह स्थानों के मानकीकृत नामों का पहला बैच 2017 में जारी किया गया था। वहीं पंद्रह स्थानों का दूसरा बैच 2021 में जारी किया गया था। अब एक बार फिर से भारत को उकसाने की कोशिश की जा रही है। वहीं भारत ने अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों के नाम बदलने के चीन के हालिया कदम को सिरे से खारिज किया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने एक बयान में कहा है कि हमने ऐसी रिपोर्ट देखी है, ये पहली बार नहीं है जब चीन ने इस तरह की कोशिश की हो। हम इसे सिरे से खारिज करते हैं। अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग है और रहेगा। अब सरकार तो इसे खारिज कर रही है, लेकिन विपक्ष ने घेराबंदी शुरू कर दी है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्वीट करते हुए कहा कि गलवान के बाद मोदी जी द्वारा चीन को क्लीन चिट देने का नतीजा आज देश भुगत रहा है। पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि चीन के मामले पर प्रधानमंत्री की चुप्पी कोई जवाब नहीं है। अब जब पड़ोसी मुल्क ऐसी हरकत करेगा तो विपक्ष आवाज उठाएगा ही। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर मोदी सरकार क्यों चीन को जवाब नहीं दे पा रही।
चीन नीतियों को लेकर bjp की चुप्पी सवालों के घेरे में है, तो बिहार में भी बवाल मचा है। दो समुदायों के बीच हुए टकराव के बाद राजनीति तेज हो चुकी है। bjp इसे राज्य सरकार की असफलता बता रही है, तो दूसरी ओर महागठबंधन का दावा है कि विपक्षी दल से जुड़े लोगों ने ही शांति व्यवस्था बिगाड़ने की कोशिश की है। सरकार के सख्त एक्शन के चलते आठ घंटे में हालात संभल गए। इस बीच एआईएमआईएम चीफ ओवैसी ने भी सवाल उठाए हैं, लेकिन नीतीश सरकार ने उनको जवाब दे दिया है। तो क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट।
बिहार शरीफ और सासाराम में दो समुदाय में हुए टकराव के दूसरे दिन ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नवादा में रैली की और सीएम नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा। आरोप लगाए कि तेजस्वी संग जाने के बाद से नीतीश अब बिहार नहीं संभाल पा रहे हैं। इसके बाद असदुद्दीन ओवैसी ने बिहार की सरकार पर जमकर निशाना साधा है। ओवैसी ने कहा कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जानते थे कि जिस जगह से रामनवमी की रथ यात्रा निकाली जा रही है, वहाँ अल्पसंख्यक आबादी वाला क्षेत्र है, फिर भी उन्होंने वहाँ पर कोई भी सख्त कदम नहीं उठाया, जिस कारण शांति भंग हुई है और नीतीश कुमार को कोई चिंता नहीं है, वो इफ्तार पार्टी कर रहे हैं। ओवैसी के बयान पर जेडीयू का रिएक्शन भी सामने आ गया है। जेडीयू नेता नीरज कुमार ने कहा कि नीतीश कुमार पर बोलने से पहले ओवैसी अपनी स्थिति जान ले। ओवैसी को मुस्लिम संगठन भी नहीं पूछते हैं। सबको मालूम है कि ओवैसी bjp की बी टीम है, उनका आका अमित शाह है। नीतीश कुमार ने अपना मुख्यमंत्री धर्म निभाया है। इससे पहले तेजस्वी यादव ने bjp पर निशाना साधते हुए कहा था कि जिन राज्यों में bjp कमजोर है वहां बौखलाई हुई है, भाईचारे को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। भाजपाई प्रयोग का हमेशा माकूल जवाब दिया जा रहा है और आगे भी देते रहेंगे। उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिन लोगों ने कानून हाथ में लिया है उन्हें चिन्हित कर कार्रवाई की जा रही है।
बिहार में मचे घमासान में bjp अपना राजनीतिक फायदा देख रही है। इधर अमेरिका में भी आर्थिक घमासान मचा है। अमेरिका के दो बड़े बैंक बंद होने के बाद अब एक और बैंक बंद होने की कगार पर है। तो क्या दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश दिवालिया होने की कगार पर है? देखते हैं ये रिपोर्ट। दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी अमेरिका मुश्किल में फंस चुका है। देश के दो बड़े बैंक डूब गए हैं और कई डूबने की कगार पर हैं। बैंकों की हालत खराब होता देख लोगों ने कुछ ही दिनों में एक लाख करोड़ डॉलर से अधिक बैंक से निकाल लिए हैं, जिससे बैंकों की हालत और खराब हो गई है। डॉलर को पूरी दुनिया में कड़ी चुनौती मिल रही है। कई देशों ने डॉलर के बजाय अपनी करेंसी में ट्रेड करना शुरू कर दिया है। अमेरिका का debt to GDP ratio record पर पहुंच गया है। अमेरिका पर पहली बार डिफॉल्ट करने का खतरा मंडरा रहा है। अमेरिका डिफॉल्ट हुआ तो 70 लाख से अधिक नौकरियां एक झटके में खत्म हो जाएंगी और जीडीपी में पांच फीसदी गिरावट आएगी। इसका असर भारत समेत पूरी दुनिया पर होगा। अमेरिका की वित्त मंत्री जेनेट येलेन का दावा है कि अमेरिका जून तक कर्ज के भुगतान में डिफॉल्ट कर सकता है। अमेरिका डेट लिमिट को पार कर चुका है। अगर कर्ज का भुगतान समय पर नहीं चुकाया तो अमेरिका की इकोनॉमी को भारी नुकसान होगा। लोगों की जिंदगी दूभर हो जाएगी और ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पर इसका व्यापक असर होगा। डेट लिमिट वो सीमा होती है जहां तक फेडरल गवर्नमेंट उधार ले सकती है। 1960 से इस लिमिट को 78 बार बढ़ाया जा चुका है। पिछली बार इसे दिसंबर 2021 में बढ़ाकर इकतीस दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर किया गया था, लेकिन ये इस सीमा के पार चला गया है। डिफॉल्ट होने की स्थिति में सरकार कई तरह के बिलों का भुगतान नहीं कर पाएगी। इससे लाखों लोगों को वित्तीय सहायता नहीं मिल पाएगी। इससे सोशल सिक्योरिटी, मेडिकेयर और मेडिक्रेड, बुजुर्गों के लिए सपोर्ट प्रोग्राम, फूड और हाउसिंग प्रोग्राम अटक जाएंगे। डिफॉल्ट से देश का क्रेडिट स्कोर भी प्रभावित होगा, जिससे अमेरिकी लोगों के लिए कॉस्ट बढ़ सकती है। अमेरिका का ट्रेजरी बॉन्ड रिस्क फ्री माने जाते हैं क्योंकि अमेरिका ने कभी भी इनके पेमेंट में डिफॉल्ट नहीं किया है। लेकिन डिफॉल्ट के बाद इन्वेस्टर्स ज्यादा इंटरेस्ट मांगेंगे, यानी डिफॉल्ट का सभी पर असर होगा। और बुलेटिन के आखिर में बात जीडीपी को लेकर वर्ल्ड बैंक के अनुमान की।
भारत की आर्थिक विकास दर को लेकर वर्ल्ड बैंक ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। विश्व बैंक ने अपनी ताजा रिपोर्ट में कहा है कि वित्त वर्ष 2024 में भारत की आर्थिक विकास दर 6.3 फीसदी पर रहेगी, यानी इनकम ग्रोथ काफी कम रहने वाली है, जिसका सीधा असर भारत की जीडीपी पर पड़ेगा। अब इसको लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार पर हमला बोला है, तो क्या कहा है कांग्रेस ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो चुका है, इसके साथ ही वर्ल्ड बैंक ने भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान भी जारी कर दिया है। भारत की जीडीपी ग्रोथ 2023-24 में धीमी रफ्तार के साथ 6.3 प्रतिशत रहने वाली है, जो पहले के 6.6 प्रतिशत के अनुमान से कम है। विश्व बैंक ने आज एक रिपोर्ट में ये बात कही है। विश्व बैंक ने भारत की ग्रोथ के अपने ताजा अनुमान में कहा कि खपत में धीमी बढ़ोतरी होने और चुनौतीपूर्ण हालात की वजह से ग्रोथ कम रहने वाली है, जिसको लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने ट्वीट करके लिखा है, इस खबर पर गोदी मीडिया चर्चा नहीं करेगा। वर्ल्ड बैंक ने भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान घटाया। साल 2023 में जीडीपी ग्रोथ 6.3 रह सकती है। पहले वर्ल्ड बैंक का अनुमान था कि इस वित्त वर्ष जीडीपी ग्रोथ 6.6 प्रतिशत रहेगी। जीडीपी की सुस्त चाल का मतलब कम निवेश, रोजगार का संकट, जेब में कम पैसा, गरीबी। जीडीपी को लेकर वर्ल्ड बैंक के अनुमान ने सत्ता पर काबिज bjp की मुश्किलों में इजाफा कर दिया है और विपक्ष को सरकार के खिलाफ एक और मुद्दा थमा दिया है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में महंगाई को लेकर अनुमान जताया गया है कि ये 6.6 प्रतिशत से घटकर 5.2 प्रतिशत पर आ सकती है, लेकिन देश की जीडीपी 6.3 रहने से आम उपभोक्ता की खपत भी कम रहेगी और बेरोजगारी की समस्या और बढ़ सकती है। इनकम में धीमी ग्रोथ और कर्ज के महंगा होने का असर निजी उपभोग की ग्रोथ पर पड़ेगा। अब देखना होगा कि जीडीपी को लेकर देश की मौजूदा मोदी सरकार क्या कदम उठाती है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।